सुप्रभात बच्चों, आज मैं आपको कक्षा छः की पाठ्यपुस्तक सुमेधा के पाठ दो, नन्हे जासूस प्रेरक कहानी बताने जा रही हूँ। प्रेरक का मतलब होता है अच्छी सीख, जो कि हम अपने जीवन में अच्छी बातें उतारते हैं। प्रतिध्वनि, हे ईश्वर, मुझे अधिक लेने की नहीं, अधिक देने के योग्य बनाओ। इस कहानी में तीन पात्र हैं, रोहन, हेमा और दादाजी। एक दिन रोहन और हेमा स्कूल से जब आए तो उन्होंने देखा दादाजी आंगन में एक चटाई पर बैठे हैं और अपने काम में तल्लीन हैं। तल्लीन का मतलब होता है व्यस्त। रोहन और हेमा आंगन में रखी कार के पीछे छुपकर यह जानने का प्रयास करने लगे कि दादाजी आखिर क्या कर रहे हैं। प्रयास का मतलब होता है प्रयत्न। रोहन और हेमा ने देखा कि दादाजी डस्टबिन का कचरा एक अखबार के ऊपर पलटकर उसमें से कॉपियों के फटे पन्ने, ऑल पिन और स्टेपलर पिन के बचे हुए टुकड़े एक स्टील की प्लेट में रख रहे हैं। दोनों बच्चों ने दादाजी की जासूसी करने की ठान ली। जब दादाजी भोजन करने के बाद अपने कमरे में चले गए और पुरानी कॉपियों के फटे पन्ने काट कर आठ दस कॉपियां बना ली। रोहन और हेमा उत्सुक थे कि देखें दादाजी इन कॉपियों का क्या करते हैं। शाम को दादाजी घूमने के लिए निकले। दादाजी ने कॉपियां, चौक एवं पेंसिल के टुकड़े भी एक थैले में रख लिए। दादाजी ये सारा सामान लेकर झोपड़पट्टी की तरफ मुड़ गए और वहाँ एक झोपड़ी के सामने रुक गए। वहाँ उपस्थित बच्चों ने दादाजी को घेर लिया और ज़ोर से चिल्लाने लगे कि दादाजी, दादाजी आ गए। बच्चों ने दादाजी की बनाई हुई कॉपियाँ देखकर बहुत खुश हुए। दादाजी ने बच्चों को कॉपियाँ, चौक और पेंसिल के टुकड़े वितरित किए। इतने में रोहन और दादाजी के सामने प्रकट हुए और दोनों बच्चों को सामने देखकर दादाजी हतप्रभ रह गए। हतप्रभ मतलब चकित रह गए। दादाजी हंसते हुए बोले कि तुम लोग मेरी जासूसी कर रहे थे। दादाजी ने बच्चों से कहा कि जो सामान हम बेकार समझकर फेंक देते हैं वह दुनिया के सैकड़ों बच्चों के काम आ सकता है। जैसे बूंद बूंद से सागर भरता है, एक एक ईंट जोड़कर मकान बनता है, तिनके तिनके जोड़ से रस्सियाँ बनती हैं। रोहन ने दादाजी से कहा, आज के बाद मैं ऐसी गलती बिल्कुल नहीं करूँगा। तो इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है, हमें चीज़ों की बर्बादी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि हमें उन ज़रूरतमंद व्यक्तियों को दे देते हैं। जो हमारे लिए फालतू सामान होता है, वो हज़ारों बच्चों के काम आ सकता है। तो इस बच्चों, इस कहानी से मुझे ये सीख मिलती है कि हमें कभी भी बेकार की चीज़ें नहीं फेंकनी चाहिए। Thank you, धन्यवाद। पाठ दो का अभ्यास कार्य। सही कथन पर सही तथा गलत कथन पर गलत का चिन्ह लगाएँ। दादाजी को काम में तल्लीन देख दोनों बच्चे खेलने निकल गए। गलत। दादाजी कचरे में से आलपीन बीन रहे थे। सही। दादाजी झोपड़पट्टी के बच्चों को टॉफियाँ बांटने लगे। गलत। दोनों बच्चों द्वारा अपनी जासूसी के बारे में जानकर दादाजी बहुत नाराज़ हुए। गलत। हमारा फेंका हुआ फालतू सामान किसी के काम आ सकता है। सही है। प्रश्न दो, सही उत्तर पर सही का चिन्ह लगाइए। दादाजी आँगन में कहाँ बैठे थे? चटाई पर। दादाजी डस्टबिन से क्या बीन रहे थे? कागज़ और आलपीन। दादाजी पुराने कागज़ों का क्या चाह कर क्या किया? कॉपियाँ बनाई। शाम को बच्चों ने दादाजी को कहाँ जाते देखा? झोपड़पट्टी में। भाषा बोध। प्रश्न एक, निम्नलिखित शब्दों से भाववाचक संज्ञा शब्द बनाइए। उत्सुक उत्सुकता, चतुर चतुराई, उपस्थित उपस्थिति, बच्चा बचपन, चलना चाल, बूढ़ा बुढ़ापा, गरीब गरीबी, हंसना हँसी। प्रश्न दो, निम्नलिखित शब्दों के लिंग बताइए। पाठ पाठिका, बालक बालिका, दादा दादी, वर वधू, बुढ़िया बूढ़ा बुढ़िया, भाई बहन, वीर वीरांगना, बुद्धिमान बुद्धिमती। निम्नलिखित शब्दों के बहुवचन बन लिखिए। दरवाज़ा दरवाजे, आँख आँखें, सौगात सौगातें, कॉपी कॉपियाँ, भावना भावनाएँ, वस्तु वस्तुएँ, छात्र छात्रों, खिड़की खिड़कियाँ। प्रश्न चार, निम्नलिखित वाक्यों से कारक चिन्ह छांट कर लिखिए। बच्चे स्कूल से आकर टीवी देखने बैठ गए, से कारक चिन्ह है। वह कार के पीछे छुप गए, के कारक चिन्ह है। दादाजी डस्टबिन से पिन बिन रहे थे, से कारक चिन्ह है। दादाजी ने थैले से कॉपियाँ निकाली, ने और से कारक चिन्ह है। प्रभात बच्चों, पाठ दो नन्हे जासूस का आप हिंदी में नोटबुक में कैसे कार्य करेंगे वो मैं बता रही हूँ। सबसे पहले आप दिनांक डालेंगे, पाठ दो, एक लाइन छोड़कर नन्हे जासूस।
प्रश्न एक, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। का, रोहन और हेमा ने घर में प्रवेश करते ही क्या देखा? रोहन और हेमा ने प्रवेश कर, घर में प्रवेश करते ही बाहर के आंगन में एक चटाई पर दादाजी को बैठे देखा। प्रश्न खा, दादाजी क्या कर रहे थे? दादाजी डस्टबिन के कचरे में से आलपीन, पुरानी कॉपियों के फटे पन्ने तथा स्टेपलर पिन के बचे हुए टुकड़े बीन बीन कर एक स्टील की प्लेट में रख रहे थे। प्रश्न तीन, ग, बच्चों ने दादाजी की जासूसी करने की क्यों ठानी? उत्तर, रोहन और हेमा जानना चाहते थे कि दादाजी आखिर क्या कर रहे हैं और डस्टबिन के कचरे से क्या बनाना चाहते हैं, इसलिए छुपकर दादाजी की जासूसी करने का निर्णय लिया। घा, दादाजी का पीछा करके बच्चों ने क्या देखा? बच्चों ने देखा कि दादाजी झोपड़पट्टियों में रहने वाले बच्चों को डस्टबिन के कचरे में से छांटा हुआ सामान, चौक, कॉपियां और पेंसिल वितरित कर रहे हैं। प्रश्न णा, इस कहानी से आपको क्या शिक्षा मिलती है? इस कहानी से हमको शिक्षा मिलती है कि हमें चीज़ों की बर्बादी नहीं करनी चाहिए क्योंकि वे ज़रूरतमंद के काम आ सकती है।